दोस्तों, क्या आप लोग ने भी अपना pregnancy में ultrasound कराया है या लेवल टू ultrasound कराया है और उसकी रिपोर्ट में आ गया है इकोजेनिक बाउल अब और अब आप कंफ्यूज्ड हैं ये क्या है, इसका क्या इंप्लीकेशन होगा। ब्राइट दिख रही है, व्हाइट दिख रही है तो उसको इकोजेनिक बाउल कहते हैं। जैसे ये पूरा बंच ऑफ आंतों का बंच है, गुच्छा है जो ब्राइट दिख रहा है। तो अब आप दोस्तों सोच रहे होंगे कि भाई इकोजेनिक बाउल का क्या इंप्लीकेशन होता है। Hello friends, welcome to our channel friendly doctor. दोस्तों, क्या आप लोग ने भी अपना pregnancy में ultrasound कराया है या लेवल टू ultrasound कराया है और उसकी रिपोर्ट में आ गया है इकोजेनिक बाउल अब और अब आप कंफ्यूज्ड हैं ये क्या है, इसका क्या इंप्लीकेशन होगा। तो आइए आज हम लोग इसी के बारे में बात करने जा रहे हैं, इकोजेनिक बाउल इन pregnancy. तो दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ये इकोजेनिक बाउल क्या होता है, क्या ये डेंजरस होता है, क्या आपके बच्चे को आगे कोई समस्या हो जाएगी और अगर ये इकोजेनिक बाउल ultrasound में आ गया तो हम लोग ने क्या करना चाहिए। दोस्तों, हम लोग हमारे इस चैनल पे ऐसा और भी वीडियोस बनाते रहते हैं, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करते हैं। तो दोस्तों, आपने ultrasound pregnancy में कराया होगा और हो सकता है आपकी पूरी रिपोर्ट नॉर्मल आई हो और सिर्फ एक ये रिपोर्ट में लिख के आया हो, हो कि इकोजेनिक बाउल इज सीन. तो और आप, आप सोच रहे हो कि भाई ये क्या चीज़ होती है। तो दोस्तों, जो बच्चा होता है उसकी जो आंत होती है, कई बार उसमें इस प्रकार की अपीयरेंस यानी कि ब्राइट, जब आपकी आंत, बच्चे की जो आंत होती है वो नॉर्मल से ज़्यादा ब्राइट दिख रही होती है, जैसे ये वाइट कलर इसमें ज़्यादा है, नॉर्मली आंत इस प्रकार की दिखेगी, वॉल इस प्रकार की दिखेगी, उतना ब्राइट नहीं रहेगी, तो इसको इकोजेनिक बाउल कहते हैं। तो दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि भाई इसका एक और इमेज है, देखिए ये जो ब्राइटनेस है बढ़ी हुई है, ज़्यादा वाइट अगर ब्राइट दिख रही है, वाइट दिख रही है तो उसको इकोजेनिक बाउल कहते हैं। जैसे ये पूरा बंच ऑफ आंतों का बंच है, गुच्छा है जो ब्राइट दिख रहा है। तो अब आप दोस्तों सोच रहे होंगे कि भाई इकोजेनिक बाउल का क्या इंप्लीकेशन होता है। तो दोस्तों, हो सकता है आपने क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज के बारे में सुना हो या डाउन सिंड्रोम के बारे में सुना हो। ऐसी बीमारियां जो बच्चे में जो पैदा होने के पहले हम लोग आइडेंटिफाई कर लेते हैं, जिसको कॉमनली डाउन सिंड्रोम होता है, और भी बहुत सारी बीमारियां होती हैं, उसका ये इकोजेनिक बाउल एक सॉफ्ट मार्कर होता है। यानी कि अगर सिर्फ इकोजेनिक बाउल प्रेजेंट है, जो कि एक परसेंट जनता में करीब point five to one point five percent ultrasounds में जो टीफा स्कैन्स होते हैं सेकेंड ट्राइमेस्टर में, दूसरी तिमाही के जो ultrasound होते हैं, उसमें अगर सौ महिलाएं कराएंगी तो एक महिला में ये दिखता है। और सॉफ्ट मार्कर इसलिए होता है कि ये जैसे बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि for example N T N B scan आप कराते हैं, उसमें एनटी की थिकनेस बढ़ जाना, या आप फीटल इको कराते हैं उसमें इकोजेनिक फोकस दिख जाना, ये इस पे भी मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। ये, ये भी आ जाता है कई बार और पेशेंट्स बड़ा घबरा से जाते हैं कि मेरे बच्चे के हार्ट में क्या समस्या हो गई। उसी प्रकार दोस्तों ये इकोजेनिक बाउल की समस्या है। तो कई बार सिर्फ ये एक ही चीज दिखती है। फॉर एग्जाम्पल आपके हार्ट में सिर्फ फोकस दिख रहा है, बाकी सारा चीज नॉर्मल है, तो आपको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। तो ये सॉफ्ट मार्कर्स होते हैं। अगर ये एक ही प्रेजेंट हो तो बिल्कुल ना घबराएं। अब मान लीजिए दो, दो दोनों चीजें हैं, मान लीजिए हार्ट में फोकस भी आ गया, बाउल भी इकोजेनिक है, तो आपको फर्दर थोड़ा सा सेकेंड ओपिनियन या हायर, सेकेंड ओपिनियन तो नहीं, हायर सेंटर में, ऐसे सेंटर्स में जहाँ पे जेनेटिक्स रिलेटेड काम होता है वहां जाना चाहिए, फर्दर बच्चे की टेस्ट कराने चाहिए, एमनियोसेंटेसिस वगैरह आपको कराना चाहिए। बट अगर इनमें से एक ही चीज प्रेजेंट है तो फिर आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। इसमें भी पाया गया है दोस्तों, जो इकोजेनिक बाउल जो रिपोर्ट में लिख के आ रहा होता है, भले ही और भी कोई चीज हो ना हो, मान लीजिए इकोजेनिक बाउल के साथ ये भी चीजें आ रही हैं, उस उनमें भी 75% जो बच्चे होते हैं, मोर देन 75% जो बच्चे होते हैं वो जब डिलीवर होते हैं, जब पैदा होते हैं, बिल्कुल नॉर्मल होते हैं, एकदम अपना जो जीवन होता है नॉर्मल नॉर्मली जी रहे होते हैं। और मान लीजिए सिर्फ इकोजेनिक बाउल ही आया है तो ये जो परसेंटेज है और इंक्रीज हो जाएगी। मान लीजिए इकोजेनिक बाउल आया है, बाकी सारी टेस्ट ठीक आ रहे हैं, आपने और भी ब्लड टेस्ट करा लिए, सब ठीक आ रहा है, तो आप मान के चलिए 99% से ज़्यादा अच्छे चांसेस हैं कि आपका बच्चा जो है वो स्वस्थ पैदा होगा। तो हम लोग को घबराने की या डरने की आवश्यकता नहीं है। अगर बाकी सारी चीज़ें ठीक हैं तो इसके लिए बिल्कुल ना घबराएं। अब दोस्तों इसकी ग्रेडिंग भी होती है, तो जैसे अब आपके Doctor ने बोल दिया है कि इकोजेनिक बाउल आया है तो उसको आप ग्रेडिंग के बारे में भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो ग्रेड 0 तो दोस्तों नॉर्मल हो जाता है। ग्रेड 1 उसमें जब जो बच्चे का लिवर होता है उससे थोड़ा सा ब्राइट हो जाएगा, ठीक है, लिवर से जो आंत होगी वो थोड़ी सी ब्राइट हो जाएगी। ग्रेड 2 में जो जो बोन्स होती हैं दोस्तों, ultrasound पे जो हड्डियां होती हैं बहुत ब्राइट दिखती हैं, तो उसके बराबर दिखेगा, इक्वल टू बोन्स जो बॉवल होगा उसकी ब्राइटनेस जो है। अब दोस्तों ये सब चीजें देखने वाले पे डिपेंड करता है, मशीन पे डिपेंड करता है, बड़ी सी ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सी चीजें हैं कि कोई एक व्यक्ति बोलेगा इकोजेनिक है, दूसरा बोलेगा नहीं है। इस सब प्रक्रिया में और कंफ्यूजन क्रिएट होता है, तो इसलिए मैं ये ग्रेडिंग के बारे में बता रहा हूँ। और ग्रेड 3 इसमें दोस्तों एक्चुअली में ये इकोजेनिक माना जाएगा। अगर ये हड्डियां जो दिख रही हैं उससे भी ज्यादा जो आंतें दिख रही हैं, बच्चे की जो आंत दिख रही है वो हड्डियों से भी ज्यादा ब्राइट है। जो दोस्तों हड्डियों में कैल्शियम होता है, अगर उससे भी ज्यादा ब्राइट आंत दिख रही है तब मान के चलिए ये थोड़ा सा तब भी सिग्निफिकेंट है। और अमूमन जो रिपोर्ट्स में लिख के आ रहा होता है इकोजेनिक बाउल वो ग्रेड 1 या ग्रेड 2 होता है, ये भी काफी कॉमन है। अगर ग्रेड 3 है तो तब भी हम लोग को थोड़ा सा चिंता करने वाली बात, चिंता तो वैसे भी नहीं करनी, तब भी थोड़ा सा रेलेवेंट है। ग्रेड 0, ग्रेड 1 या ग्रेड 2 है तो और भी हम लोग को चिंता नहीं करनी है, बिल्कुल भी वरी नहीं करना है। और कई बार दोस्तों फॉल्स पॉजिटिव भी बहुत आता है, इकोजेनिक बाउल है तो कई बार जैसा मैं बता रहा था कि व्यक्ति व्यक्ति पर डिपेंड करता है। कई बार जो प्रोब होता है ultrasound के, जो जिससे जो पेट पर रख के किया जाता है, उसमें तरह तरह के प्रोब होते हैं, तो एक तरह के प्रोब में ज़्यादा आता है, मतलब ज़्यादा दिखने लगता है, थोड़ा ज़्यादा ब्राइटनेस बढ़ के दिखती है। कई बार जो ultrasound की सेटिंग्स होती हैं, बहुत सारी ultrasound की दोस्तों सेटिंग्स होती हैं, जो मॉडर्न मशीन्स होती हैं उनको एडवांस करने के चक्कर में बहुत ज़्यादा ऐसी सेटिंग्स होती हैं जिसकी वजह से भी बॉल ब्राइट दिखने लगता है, दिखने लगता है, एक्चुअली में होता नहीं है, कोई भी समस्या नहीं होती है। और आप तीसरे तिमाही में जब ultrasound करा रहे होते तो भी बहुत ज़्यादा संभावना होती है कि जो बाउल है वो थोड़ा सा ब्राइट दिखने लगता है, क्योंकि उसमें थोड़ा थोड़ा कंटेंट्स जो होते हैं, मिकोनियम जो होता है वो दिखने लगता है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों नॉर्मल होती हैं। कई बार फॉल्स पॉजिटिव भी बहुत ज़्यादा इसकी वजह से आ जाता है। तो अगर प्रैक्टिकली आपको बोला जाए, अब आपको ये सब तो साइंस है, अब आपको इससे नहीं मतलब है, अगर प्रैक्टिकली आपकी रिपोर्ट में इकोजेनिक बाउल आया है और बाकी सारी चीज़ें ठीक है, आपने टीफा स्कैन कराया है और आपकी बारी बाकी सारी चीज़ें ठीक हैं, आपके ब्लड की सारी रिपोर्ट्स भी ठीक थी, तो आपको बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ पैदा होगा। इसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं। आई होप दोस्तों ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। कुछ अभी भी अगर आपको कन्फ्यूजन हो, कोई क्वेरी हो, तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। ये दोस्तों अगर वीडियो ये पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ऐसा कोई रिलेटिव हो, कोई आपकी रिलेटिव हो, कोई फीमेल हो जो प्रेग्नेंट हो, जिसको इस तरह की समस्या हो रही हो, तो उससे वीडियो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। Thank you friends, stay healthy, stay happy.